बेदने जा रही है स्री मतिमानी डिम्पल यादों जी से हम अंलोथ करेंगे आएं और हम लोगों को सम्मधित कर डिम्पल यादों जिन्दाबाड ताली बजा के दोनों हाथों चेंचागत करिये पमाजवादी पाठी थे नेतागर्तory के नेतागर्ण और जीतने भी हमारे यूवा काड़कर्थ हाँ यहां पर उपस्तित है हमारे किसान भाई हमारी मातार भेने जो कम संख्या में हैं क्योंकि आप युवा लोग सब आगे आगे हैं मेरा मानना है कि महलाओं को आगे जगह देनी चाहिए थी थोड़ी सी सभी नौजवान साथी सभी पत्रकार बंदू जो आज यहां उपस्ते थे आप सभी को सबसे पहले मैं धन्यवाद देना चाहूंगी और विशेश रूप से कन्नौच की जन्ता को धन्यवाद देना चाहूंगी जो आज यहां पर आई है और उनका अभार में व्यक्त करना चाहूंगी क्योंकि उन्होंने दो बार समाधी पार्टी को और मुझको यहां से सांसत बना के भेजा है और मैं समझती हूँ जब आज मैं रमांकन भरके आई हूँ तो आप सब का आशरवार और शुभ कामना है समाधवादी पार्टी के साथ है अब तो अब तो गटबंधन भी साथ है और जैसा कि श्री राम गुपाल चाज़ा जी ने कहा है जहाँ जहाँ समाजवादी प्रत्याशी खड़े हुए वहाँ वहाँ में समाजवादी पार्डी को जिताना है और जहाँ जहाँ बस्पा के कंडिडेट्स खड़े हुए है वहाँ वहाँ में बस्पा को भारी मतों से जिताना है करनोज से समाजवादियों का बहुत गहरा और पुराना रिष्टा रहा है और जो सम्मान करनोज ने मुझे को दिया है और अखलेश जी को दिया है उसका मैं अभार व्यक्त करती हूँ और यह कहना चाहूँगी कि जिस तरह इस छेत्र का विकास लगातार पिशले 15-20 सालों में होता आया है आगे भी 15-20 सालों तक होता रहेगा अब जितनी हमारी थोड़ी बहुत मातायां मौझूद है और जितने भी लोग यहाँ पे हैं जिनके बच्चे हैं तो मैं पूछना चाहूँगी यहाँ पे जितने भी लोग भरस्त हैं क्या क्या क्योंकि मैं खुद एक माह हूँ तो मैं पूछना चाहूँगी कि आप लोग कि अपने बच्चों को चौकितार बनाना चाहते हैं आज ही कल ही UPSC का रिजल्ट आया है ठीक हमें इस तरह की हमें इस चाहन चाहन कल ही UPSC के रिजल्ट आये हैं और हम जानते हैं कि हमारे बच्चे अजिकारी बनने जा रहे हैं तो जो लोग मानते हैं कि देश के वो हर बच्चे को चौकितार बना चाहते हैं तो मैं कहना चाहूंगी वे सरासर गलत है हमें चाहिए एक अच्छी सरकार को चाहिए हैं कि वो शिक्षा की तरफ बच्चों के ध्यान दे उन्हें ऐसे अफसर दें जिसे कि वो हर खुद पढ़ लेके अपने पैरों में खड़े हो सके और इसी के साथ 2017 में जब नोट बंदी हुई थी तो कहा गया था कि इससे आतंगवाद खतम हो जाएगा नकसलवाद खतम हो जाएगा कालाधन खतम हो जाएगा लेकिन आज सबसे जादा अगर आतंगवाद कश्मीर में है और रोज हमारा एक नौजवान रोज हमारा एक जवान फोर्च का जवान रोज एक शहीद हो रहा है तो ये मैं समझती हूँ ये मौजूदा सरकार की नाकामी है कि रोज पुल्वामा की घटना बहुती दुखदाईग थी लेकिन फुल्वामा की घटना के बाद भी लगातार हमारे जवान वहाँ पे शहीद हो रहे हैं लगातार आतंगवाद बढ़ रहा है और माजूदा सरकार को ये मानना पड़ेगा कि उनकी सरकार जब से आई है हमारे शहीदों की शहादत में बढ़ोतरी लगातार होती रह अब महिलाओं के साथ लगातार उत्तर पदेश में अफराद बढ़ रहे हैं 2017 से आज 2019 से इस सरकारों ने ना केंदर की सरकार ने और ना राज्य की सरकार ने कुछ किया है और लगातार और कल तो मत्रौ की घटना ही आप जानते होंगे किस सरक महिला कॉंस्टेबल के बार त देश को एक नई दिशा और इस देश को एक नई दिशा और एक वातावरन देने का काम करेंगे और जूटए वादो वाली सरकार कप जाने का समय आ गया है मैं आप सभी चरुपरी उमीद करती हूं मुझे पूरी उमीद है कि इस बार जादा से जादा लोग आप बटन दबाके समाजवादी पार्टी को विज़ई बनाएंगे और मैं विशेश धन्यवाद देना चाहूँगी मैं विशेश धन्यवाद देना चाहूँगी मायवती जी का और शसी संद्रमिश्रा जी का मैं आपने उपस्तिती दी है मैं आपका अभार और धन्यवाद देती हूँ और आप सभी का जो अतने सुभे से आप रुके हैं आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद अब हम